Hello everyone, on the behalf of Study IQ मैं आदित्य वैभव आप सबका स्वागत करना चाहूँगा। जैसा कि आप सब लोग मेरे पीछे थंबनेल पे देख ही रखे होंगे, state PCS को डेडिकेटेड एक channel study IQ PCS launch हो चुका है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है एक बार इस चैनल को विजिट कीजिए और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को आप सब लोग जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम सब का एक सपना है कि अब हम एसडीएम बन के रहेंगे और Study iq PCS की सारी टीम आपके इस सपने के साथ हमेशा खड़ी थी, खड़ी है और खड़ी रहेगी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए और इस वीडियो के लिंक को कॉपी कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ये मेरा वीकली प्लान है जो मैं हर रोज़ शाम के आठ बजे आप सबके सामने आता हूं और आपको पढ़ाता हूं। मंडे को मैं आपको कवर अप करता हूं बिहार Polity, ट्यूसडे को मैं कवर अप करता हूं बिहार Economy, वेंसडे को मैं कवर अप करता हूं बिहार मिसेलेनियस, जिसमें आपके अगले वेंसडे से आपके यहाँ पे बिहार मैपिंग होने वाला है बिहार मिसेलेनियस में। इसके अलावा थर्सडे को मैं कवर अप करता हूं बिहार सेंसस और फ्राइडे को मैं कवर अप करता हूं बिहार History और सैटरडे आज का दिन आज मैं आपको कवर अप करूंगा बिहार Geography. टाइमिंग सारी क्लास की आपकी आठ बजे ही होगी, तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आप सब लोग इस अपनी तैयारी को सही संयोजित तरीके से आप सब लोग कर सको। और मैं उम्मीद करता हूं आप सब ने एक रजिस्टर बना लिया होगा और मेरे साथ आप अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से कर रहे होगे और साथ ही साथ नोट्स वगैरह भी आप सब लोग बना रहे होगे। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको बताना चाहूंगा, Study iq की तरफ से आप सबके लिए बिल्कुल एक शानदार तोहफा है। प्रिंसिपल्स ऑफ इंडियन Geography एक किताब Study iq ने लॉन्च किया है। इसको आप फ्लिपकार्ट और अमेजोन से पा सकते हो। और मैं बोल रहा हूं इसलिए आप इस किताब को मत खरीदिए, इस किताब को आप खरीदिए क्योंकि इस किताब में आपको मिलेगा इंडिया की फिजिकल, ह्यूमन और इकोनॉमिक Geography की कंप्लीट कवरेज, जो कि आपकी यूपीएससी और state PCS, चाहे बीपीएससी या उत्तर प्रदेश पीसीएस, हर जगह आपके काम आ जाएगा। इस किताब की खासियत, इसकी जो भाषा है बहुत ही आसान भाषा में इस किताब को लिखा गया है और आपकी क्लियरिटी को अच्छे तरीके से करने के लिए इसमें आपको दो सौ से ज़्यादा मैप्स दिए गए हैं और सेकेंड टाइम रिवीजन के लिए यहाँ पे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और आपके माइंड मैप्स भी दिए गए हैं ताकि आप चीज़ों को अच्छे से समझ सको। केस स्टडी आपके अंदर क्यूरियोसिटी और रियल लाइफ एग्जाम्पल जिसका इस्तेमाल आप अपने मेंस आंसर राइटिंग में भी कर सकते हो, तो इसका भी सेक्शन दिया गया है और आपके क्यूरियोसिटी को जगाने के लिए डू you know का भी एक अलग से सेक्शन दिया गया है। तो जल्द से जल्द इस बुक को आप सब लोग ऑर्डर कीजिए और घर बैठे बैठे बुक की डिलीवरी पाने के लिए फ्लिपकार्ट और अमेजॉन से आप सब लोग ऑर्डर कर सकते हो। तो चलिए हम लोग अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप सब लोग आज का टॉपिक देख रखे होंगे, आज का हमारा टॉपिक है Soils of Bihar, यानी कि बिहार की mitti.
तो दोस्तों, इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ मिट्टी के बारे में बताना चाहूंगा कि टेन यूजेज ऑफ सॉइल, यानी कि सॉइल के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सॉइल के बारे में पढ़ने से पहले हमें जानना चाहिए कि आखिर सॉइल यानी कि मिट्टी हमारे लिए इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है। एक थोड़ा सा बेसिक सा एक हम लोग कॉन्सेप्ट देखेंगे, फिर हम लोग देखेंगे कि बिहार में आपके किन किन जगहों पे कौन कौन सी मिट्टियां पाई जाती है, उन मिट्टियों का रंग कैसा होता है, उन मिट्टियों की खासियत कैसी होती है और उन मिट्टियों में कैसे फसल उगते हैं। इसके बारे में मैं आज की क्लास में आपको बताने वाला हूं। और अगर आप bpsc के प्रीवियस ईयर ट्रेंड को अगर आप देखिएगा तो पिछले कई सालों में हर साल लगभग आपके एक ना एक क्वेश्चन आपके Soils of Bihar से पूछा गया है। तो ये सेशन आपके एक नंबर इंश्योर कर सकता है आपके bpsc prelims exam में, चाहे आपका सीएससी हो, चाहे आपका सीडीपीओ हो, चाहे आपका ऑडिटर exam हो, जो भी exam bpsc कंडक्ट कराती है वहां पे ये क्लास आपके एक नंबर इंश्योर करेगा। तो इस वीडियो को आप सब लोग एक बार लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें टेन यूजेज ऑफ सॉइल यानी कि मिट्टी के दस उपयोग के बारे में, तो सबसे पहला जो उपयोग मिट्टी का होता है वो ये होता है कि मिट्टी जो होता है कई सारे मिनरल से बनी होती है और बहुत सारे मिनरल से बनी होने के कारण जो एक मिनरल साइकिल है वो आपके कंप्लीट होता है। दूसरा मिट्टी का इस्तेमाल होता है कि इसमें आपके पौधे उगते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़। अगर मिट्टी नहीं होगी तो पौधे नहीं होंगे, पौधे नहीं होंगे तो हम कहाँ से होंगे, हम क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, कहाँ रहेंगे। मिट्टी में पौधों के लिए महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं और ये जो मिनरल्स हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मिनरल्स होते हैं मिट्टी में, जिससे पौधे उन मिनरल्स को लेकर के अपना ग्रोन करते हैं, ग्रोथ करते हैं और आने वाले टाइम में हम उन्हीं पौधों को हार्वेस्ट करके खाते हैं और हमारा लाइफ साइकिल चलता है। इसके अलावा मिट्टी का इस्तेमाल हम लोग निर्माण में करते हैं, यानी कि बिल्डिंग प्रोसेस, हम लोग अपना घर बनाते हैं। जैसे हम लोग बात करें, जैसे आप लोगों में से कई लोग बोलेंगे सर मेरा घर तो पक्के मकान का है, तो उस पक्के मकान के घर में भी अगर आप देखिएगा तो ईंट लगी होगी और जो ईंट बनती है वो मिट्टी से ही बनती है। इसके अलावा मिट्टी का उपयोग आपके मिट्टी के बर्तन या फिर जो भी आपके मिट्टी के जो आपके बर्तन होते हैं उनमें भी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है। जो आपके घर में गेस्ट वगैरह आते होंगे तो क्रॉकरी के जो बर्तन निकलते होंगे वो भी आपकी चिकनी मिट्टी से ही बने होते हैं। इसके अलावा मिट्टी का उपयोग आमतौर पर एंटीबायोटिक दवाएं यानी कि आपके एंटीबायोटिक जो मेडिसिन्स हैं उसमें भी इस्तेमाल किया जाता है। स्किन, स्किन मेडिसिन में भी इस्तेमाल आपकी किया जाता है, मलहम में, में भी इस्तेमाल आपके किया जाता है। तो बहुत सारे ऐसे ड्रग्स हैं, दवाइयां हैं जिनमें आपकी मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है। कुछ ब्यूटी प्रोडक्ट्स में भी मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ही फेमस मुल्तानी मिट्टी आप लोगों ने सुना ही होगा, ब्लश, फाउंडेशन, इन सबों में मिट्टी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा वाटर को यानी कि वाटर वेस्ट, वाटर जो है वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट है उसमें भी आपकी मिट्टी का इस्तेमाल होता है और रिलीजियस पर्पस से भी मिट्टी का इस्तेमाल होता है। दुर्गा पूजा हो या कोई भी आपके सरस्वती पूजा हो, आप देखिएगा वहां पे तो मिट्टी से उनकी मूर्तियां बनती हैं और मिट्टी का एक अपना धार्मिक महत्व भी हमारे, अ, सिविलाइजेशन या हमारे सोसाइटी, हमारे समाज में आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा जल को शुद्ध करने के लिए भी यानी कि प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर जो है इसमें भी आपकी मिट्टी का पर्याप्त इस्तेमाल होता है। तो अब इतने सारे इस्तेमाल के बाद बहुत ही एक अंदर एक क्यूरियोसिटी आ चुकी होगी कि आखिर इन मिट्टियों का महत्व तो हमारे बिहार में कितना ज़्यादा, बिहार छोड़िए ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर वर्ल्ड में, संपूर्ण विश्व में मिट्टी का महत्व तो कितना ज़्यादा है। और जब हम स्पेसिफिकली अपने बिहार के बारे में बात करते हैं तो बिहार में आपके तकरीबन छः तरीके की मिट्टियां आपको अमूमन देखने को मिलती है। तो उन छह तरीके की मिट्टियों को आज की क्लास में हम लोग कवर अप करेंगे और जानेंगे कि इन छह तरीके की मिट्टी कौन-कौन से क्षेत्र में आपकी पाई जाती हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करें दोस्तों, तो सबसे पहले जो मिट्टी है वो है आपके पेडामेंट स्वाम्प। याद रखिएगा, पेडामेंट दलदली मिट्टी को हम लोग कहते हैं। और पेडामेंट मिट्टी जो है दोस्तों आपके, ये सबसे पहले आपके ये जो है in Bihar, these are found in north western part of West Champaran. ये बिहार का मैप है, आप सब लोग देखिए, ये बिहार का मैप है। इस बिहार के मैप पे अगर हम लोग पेडामेंट सॉइल की बात करें तो कुछ इस जगह पे ये वाला एरिया आप देखिए, ये वाला जो एरिया है, इस एरिया में आपके पेडामेंट दलदली मिट्टी आपको मिलती है, जो कि फुट हिल्स ऑफ हिमालय जिसको हम लोग कह सकते हैं। बिहार में ये बिहार के पश्चिमी चंपारण जिले के उत्तर पश्चिमी भागों में, जो कि हिमालय की तलहटी में पाए जाते हैं। ये वाला एरिया देखिए, ये पेडामेंट दलदली मिट्टी है। अब ये जो है यहाँ पे बहुत सारा मतलब समझिए दलदल है, और ये दलदली मिट्टी होने के साथ ही साथ यहाँ पे आपके दलदल है, यानी कि पानी है। पानी है तो पानी में कौन सा खेत होता है, कौन सी ज़्यादा सबसे अच्छी फसल होती है, कॉमन सेंस लगाइए तो जवाब हो जाएगा पैडी, यानी कि धान। ये जो क्षेत्र है, ये वाला जो एरिया आप मैप में देखिए, ये वाला जो एरिया है आपके यहाँ पे देखिए पेडामेंट स्वाम्प सॉइल, ये वाला जो एरिया यहाँ पे बहुत ज़्यादा दलदल आपको पाया जाता है। और इस दलदल पाए जाने के कारण यहाँ पे धान की खेती बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से होती है। ये देखिए धान की मैंने इमेज भी लगाई है। तो कभी अगर आपसे कोई प्रश्न पूछता है आपके एग्जाम में कि भाई बताओ पेडामेंट स्वाम्प सॉइल यानी कि जो पेडामेंट दलदली मिट्टी है बिहार के किस क्षेत्र में पाई जाती है, तो आपका जवाब हो जाएगा पश्चिमी चंपारण में बिहार के पाई जाती है, जो कि हिमालय के तलहटी में है और ये पेडामेंट सॉइल दलदली मिट्टी है। इसको याद रखिएगा और ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। आज आपको जो भी स्लाइड्स मिलेंगे वो कहीं ना कहीं आपके बीपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। तो एक एक पॉइंट, एक एक पहलू आपके लिए आज की क्लास का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। अगली मिट्टी की तरफ हम लोग बढ़ते हैं तो अगली मिट्टी है हमारी तराई सॉइल यानी कि तराई मिट्टी। सबसे पहले मैं आपको तराई मिट्टी को मैप पे दिखाना चाहूंगा। ये नेपाल है, ये वाला जो एरिया है आपके, ये छोटा सा एरिया, ये वाला एरिया देखिएगा, ये जो बॉर्डर वाला एरिया है, ये जो तराई सॉइल है ये आपके 8 से 10 किलोमीटर के बेल्ट में, यानी कि 8 से 10 किलोमीटर की इसकी थिकनेस होगी। ये Nepal border from West Champaran यानी कि पश्चिमी चंपारण से लेकर के ये आपके ये एरिया है किशनगंज, यहां तक आपके पाई जाती है। ध्यान रखिएगा, ये आपके पश्चिमी चंपारण से लेके किशनगंज तक पाई जाती है। 8 से 10 किलोमीटर की चौड़ाई इसकी होगी। और ये जो तरई सॉइल है ये भी आपके थोड़ी सी मतलब कि स्वाम्पी नेचर की होती है। स्वाम्पी मतलब कि दलदली नेचर की होती है और यहाँ पे बहुत ज्यादा सिल्ट कंटेंट पाया जाता है। और इस सिल्ट कंटेंट के पाए जाने के कारण ये जो तरई मिट्टी है इसमें सफिशिएंट अमाउंट ऑफ, अ, मतलब कि नाइट्रोजन होता है, ह्यूमस कंटेंट होता है, लेकिन फास्फोरस की कमी होती है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि तरई सॉइल में क्या चीज सबसे ज्यादा पाया जाता है तो आपके नाइट्रोजन, इसके अलावा नाइट्रोजन के अलावा आपके ह्यूमस, और कमी किस चीज की होती है तो फास्फोरस, फास्फोरस की आपकी इसमें कमी होती है। याद रखिएगा कमी किसकी होती है तो आपके फास्फोरस की आपकी इस तरई सॉइल में कमी होती है। यहां पे मैंने लिख भी रखा है, it is a swampy soil in nature. ये आपके जो है यह थोड़ी मात्रा में गाद सामग्री के साथ साथ प्रकृति में दलदली भी है। तराई की मिट्टी में नाइट्रोजन और ह्यूमस की मात्रा पर्याप्त होती है, लेकिन फास्फोरस की मात्रा कम होती है। इसको याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है आपके bpsc prelims exam में कि भाई बताओ तराई मिट्टी में किस चीज की कमी होती है, तो तराई मिट्टी में आपके फास्फोरस की कमी होती है। और तराई मिट्टी में कौन सी चीज सबसे ज्यादा पाई जाती है तो नाइट्रोजन और ह्यूमस। और ये वाला जो एरिया है स्वाम्पी है, मतलब दलदली है। तो दलदली होने के साथ ही साथ इस वाले एरिया में आपको काफी लंबे लंबे घास आपको देखने को मिलेंगे, बहुत ही ज्यादा लंबी लंबी घास, जंगल, ज्यादातर आपके जंगल और घास देखने को मिलेंगे। लेकिन उसके अलावा भी कुछ ऐसा क्षेत्र है जहां पे हम लोग खेती करते हैं और जो प्रमुख फसल है उसमें आपके, आपके हो जाएगी गेहूं, धान, गन्ना, जूट। याद रखिएगा यहाँ पे, अ, एग्जाम्पल मैंने लिख रखा है wheat, paddy, sugar cane, jute, इन सबों की खेती आपको यहाँ पे प्रचुर मात्रा में की जाती है। जो थोड़ा सा आपको छोटा सा एरिया जो आपके घास और आपके जंगलों से बच जाता है वहां पे इस तरीके की खेती आपके की जाती है। तो ये आपका है तराई सॉइल। आगे की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। तो आगे है हमारा एलुवियल सॉइल, जिसको हम लोग कहते हैं दोस्तों आपके जलोढ़ मिट्टी। तो जलोढ़ मिट्टी जो है हमारे लगभग मतलब मान के चलिए कि 15 लाख हेक्टेयर जो लैंड है, बहुत ही ज्यादा लैंड है इंडिया में, लगभग 15 लाख हेक्टेयर लैंड ऑफ जो इंडिया है वहां पे पाया जाता है, जो कि तकरीबन 40%, यानी कि हमारे भारत की, हम भारत की बात कर रहे हैं, हमारे भारत में जो 40% मिट्टी है लगभग वो आपके जलोढ़ मिट्टी है। लेकिन ये जो परसेंट है बिहार में और ज्यादा बढ़ जाता है। बिहार में तकरीबन आपके 50% ऑफ टोटल ज्योग्राफिकल एरिया में आपको जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। याद रखिएगा जो जलोढ़ मिट्टी होती है ये तकरीबन आपके 50%, हम बिहार के 50% क्षेत्र में आपके जलोढ़ मिट्टी ही पाई जाती है। डायरेक्टली क्वेश्चन यहां से आपके बन सकते हैं, इसको आप लोग लिख सकते हो पोटेंशियल क्वेश्चन, डायरेक्टली आपके यहां से क्वेश्चन बन सकते हैं कि भाई बताओ बिहार के तकरीबन कितने प्रतिशत क्षेत्र में आपको जलोढ़ मिट्टी यानी कि एलुवियल सॉइल पाई जाती है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा 50%। और ये जो आपकी जलोढ़ मिट्टी हमारे बिहार में क्यों इतनी ज़्यादा पाई जाती है, उसके पीछे का कारण यह है कि हमारे बिहार में नदियां बहुत ही ज़्यादा हैं। अगर हम लोग एक सिंपल सा मैप यहाँ पे बिहार का लें तो ये बिहार का आप मैप है, बीच से आपके जाती है गंगा नदी, मैं कलर चेंज कर देता हूं ताकि आप लोगों को समझने में सही रहे। बीच से जाती है गंगा नदी और यहां पे अगर आप देखिएगा तो यहां से नदियां जो का जो सिलसिला शुरू हो जाता है, महानंदा, कोशी, ठीक है, एक रफ में बना रहा हूं, कमला, कमला के बाद आपके बागमती, बागमती के बाद आपके बूढ़ी गंडक, फिर गंडक, फिर घाघर, इधर आपके कर्मनासा, सोन, क्यूल, पुनपुन, इस तमाम तरह की नदियां जो हैं बिहार में पाई जाती हैं। और इन्हीं सारी नदियां, ये सारी जो नदियां हैं अपने साथ डिपोजिशन लेके आती है। ये जितनी भी नदियां हैं ये अपने साथ लेकर के आती है डिपोजिशन मिट्टी का, और वही मिट्टी यहाँ पे आकर के बन जाती है आपकी जलोढ़ मिट्टी। ऑलराइट, तो इस तरीके से हमारे बिहार में तकरीबन आपके 50 प्रतिशत, तकरीबन 50% जो क्षेत्र है वो है आपके जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र। इसको आप लोग याद रखिएगा। अब आगे हम लोग देखते हैं जलोढ़ मिट्टी। तो जलोढ़ मिट्टी के दोस्तों दो प्रकार के जलोढ़ मिट्टी आपको देखने को मिलेगी, यानी कि जो एलुवियल सॉइल है, एलुवियल सॉइल आपको दो प्रकार का देखने को मिलेगा, एक आपके खादर मिट्टी और दूसरा आपके भांगर मिट्टी। हिंदी में भी खादर सॉइल और इंग्लिश में भी आप, मतलब कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपके खादर ही होगा और यहाँ पे भी भांगर ही होगा। तो खादर मिट्टी जो नई एलुवियल सॉइल है, यानी कि जो नई मिट्टी, जो आपके नई मिट्टी जो होती है उसको हम लोग कहते हैं खादर। सिंपल सा याद कर लीजिए इसको एक लाइन में, न्यू, न्यू एलुवियल सॉइल, और भांगर आपके हो गई ओल्ड एलुवियल सॉइल। इमेज आप सब लोग देख सकते हैं। न्यू एलुवियल सॉइल जो है ये आपके तकरीबन कुछ ऐसे लाइट इन कलर होती है। ये देखिए जो खादर मिट्टी है, नई वाली जो खादर मिट्टी है आपके लाइट कलर की होती है। वही जो आपके भांगर मिट्टी है ये थोड़ी सी आपके डार्क कलर की होती है, क्योंकि ये होती है आपके ओल्ड। अभी मैं आगे इसको एक्सप्लेन करूंगा कैसे न्यू कैसे ओल्ड और बिहार के कौन से क्षेत्र में पाई जाती है। और ये जो होती है आपकी न्यू यानी कि नई जलोढ़ मिट्टी। इसके अलावा अगर आप लोग में से, अभी मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा इसके अलावा, इसके अलावा अगर आप लोग में से कोई भी जन बिहार पीसीएस के स्मार्ट कोर्स को लेना चाहे तो ले सकता है। मैं बोल रहा हूं इसलिए मत लीजिए, इसलिए लीजिए क्योंकि यहां पे आपको मिलेगा बेस्ट से बेस्ट मटेरियल और इसकी प्राइस है बीस हजार रुपए। आप अगर Study iq ऐप पे जाइएगा, डाउनलोड कीजिएगा, बीस हजार रुपए। लेकिन अभी चल रहा है मंथ एंड ग्रैंड सेल।
इसमें अगर आप जाइएगा, Study iq ऐप को डाउनलोड कीजिएगा प्ले स्टोर से, वहां से डाउनलोड करने के बाद आप bpsc या बिहार state PCS को सिलेक्ट कीजिएगा, वहां पे आप एक कोड लगा दीजिएगा, प्राइस आपके ए आएगी, वहां पे कोड लगा दीजिएगा ADBH। ये आपके आदित्य सर का कोड है, ये कोड आपको दे देगा जबरदस्त डिस्काउंट और मुझे देगा आपका सपोर्ट। तो जैसे आप ये कोड लगा दीजिएगा, जो बीस हज़ार की फी है ये डायरेक्टली आपकी हो जाएगी चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अब इस चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको क्या मिलेगा? ऑल सब्जेक्ट्स, फिर से बोलूंगा, all subjects, Hindi medium, English medium, prelims plus mains BPSC का, सिर्फ चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में ऑल सब्जेक्ट मिलेगा आपको प्रीलिम्स मेंस। ये ऑफर वैलिड है आपके थर्टी फर्स्ट ऑफ मई दो हज़ार बाईस तक। और मैं इस कोर्स में आपको पढ़ाऊंगा history plus Bihar state specific या बिहार जीके जिसको हम लोग कह सकते हैं, बिहार स्टेट जीके, और बाकी सारे एजुकेटर भी आपको सारे पढ़ाएंगे। और इस कोड से अगर आप लेते हो बिहार पीसीएस का सब्सक्रिप्शन, तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि आप सिर्फ मेरी क्लास कर पाओगे, मेरी क्लास के साथ ही साथ आप सारे के सारे जो एजुकेटर हैं, सारे के सारे जो फैकल्टी है, उन सब की क्लास आप इंजॉय कर पाओगे। इट इज जस्ट लाइक मतलब समझिए नेटफ्लिक्स टाइप का कि एक बार सब्सक्रिप्शन ले लिया आपने तो सारे के सारे आप एपिसोड इंजॉय कर सकते हो। वैसा ही कुछ आपके बिहार पीसीएस का स्मार्ट कोर्स है। खैर, तो चलिए अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एलुवियल सॉइल, जो आपकी जलोढ़ मिट्टी है उसके पहले प्रकार की, जो है आपके खादर सॉइल। तो खादर मिट्टी के हम लोग बात करते हैं जब, तो खादर मिट्टी दोस्तों आपके न्यू एलुवियल सॉइल, ये जो आपके नई मिट्टी जो होती है, नई एलुवियल सॉइल की जो मिट्टी होती है वो आपकी होती है खादर सॉइल। अगर हम लोग खादर सॉइल की बात करें तो यहाँ बीच से आपके जाती है गंगा नदी। यहाँ पे अगर मैं मैप से बनाऊं, देखिए यहाँ से, यहाँ से बीच से आपके जाती है गंगा नदी, और ये गंगा नदी के जो नदन पार्ट में, ये आपके नॉर्थ है, ये आपके साउथ है, जो उत्तरी क्षेत्र का जो एरिया है, ये वाला एरिया आप कह लीजिए, ये जो है आपके खादर मिट्टी, ये आपके जो है खादर मिट्टी से भरा हुआ है। अगर आपसे कभी कोई प्रश्न पूछेगा कि खादर मिट्टी आपको कहां पाई जाती है, तो खादर मिट्टी गंगा के उत्तरी क्षेत्र में पाई जाती है। ये जो नदियां हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारी नदियां देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको शुरू होती है यहाँ से आपके कोसी, सॉरी महानंदा, फिर कोशी, फिर कोसी के बगल में अगर आप जाइएगा तो वहाँ पे आपको कमला, कमला के बगल में आपके बागमती, बागमती के बगल में अगर आप जाइएगा तो वहाँ पे आपको बूढ़ी गंडक, गंड, फिर उसके बाजू में आपके गंडक, फिर यहाँ पे आपको नजर आएगी घाघर। और इसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरी और डिस्ट्रीब्यूटरी भी आपको नजर आएंगी। इन सारी नदियों की ट्रिब्यूटरी डिस्ट्रीब्यूटरी भी है। तो कुछ इस टाइप से नदियों का एक जाल जैसा फैला हुआ है आपके उत्तरी बिहार में। और ये हर साल अपने साथ नई मिट्टी लेकर के आती है, और इसीलिए जो नई मिट्टी है, क्योंकि हमने पिछले स्लाइड में देखा था जो नई मिट्टी है उसी को तो दोस्तों हम लोग खादर सॉइल कहेंगे।
तो डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन बनेगा कि जो खादर सॉइल है वो आपको बिहार के किस क्षेत्र में देखने को मिलता है, तो खादर सॉइल दोस्तों बिहार के उत्तरी क्षेत्र में आपको देखने को मिलता है। तो ये नई एलुवियल सॉइल है, बाय रिवर एवरी ईयर, हर साल मतलब जो नदियाँ हैं अपने साथ ये मिट्टी लेकर के आती है। और खादर मिट्टी जो है ये बाढ़ घाटियों के किनारे के पास पाई जाती है, यानी कि जो बाढ़ वाले जो क्षेत्र हैं, ये वाला जो बाढ़ वाला क्षेत्र है नॉर्थ बिहार में अमूमन ज्यादा बाढ़ आती है, क्योंकि इस वाले क्षेत्र में आपको बाढ़ काफी ज्यादा आती है, इसीलिए यहाँ पे आपको हर साल नई मिट्टी आती है। सिंपल से समझिए कि जहाँ बाढ़ ज्यादा आएगी वहाँ पे नदियाँ नई मिट्टी लाएँगी और वही नई मिट्टी को हम लोग कहते हैं आपके खादर सॉइल। यह जो क्षेत्र है ये हर साल आपके बार बार बाढ़ आने वाले से कारण नई मतलब कि नई मिट्टी लेकर के आती है, और इसीलिए ये जो न्यू मिट्टी आती है, न्यू सॉइल जो आती है, इसीलिए ये क्षेत्र जो है ना कि सिर्फ बिहार का, संपूर्ण इंडिया का या या समझिए संपूर्ण विश्व का वन ऑफ द सबसे ज्यादा फर्टाइल, सबसे ज्यादा आपके फर्टाइल क्षेत्र या उपजाऊ क्षेत्र अगर कहा जाए तो ये वाला एरिया उत्तरी बिहार का एरिया हम लोग कह सकते हैं, just because of that khadar soil. यहां पे आपको हर प्रकार की खेती देखने को मिलेगी, चाहे चावल हो, राइस, चाहे वीट हो, गेहूँ, शुगर केन, गन्ना, जूट, टोबैको, सब्जियाँ, मेज, ऑयल सीड, मक्का या फिर जो भी आपके तिलहन हैं, सारे के सारे क्रॉप्स आपको यहाँ पे कल्टीवेट होते हुए नजर आएँगे, सारे के सारे क्रॉप्स यहाँ पे ग्रोन होते हुए नजर आएँगे, क्योंकि इस ये जो मिट्टी है ये पूरे के पूरे समझिए विश्व की वन ऑफ द फर्टाइल या सबसे ज्यादा उप, जो समझिए उपजाऊ क्षेत्र आपको माना जाता है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं तो ये है हमारा भांगर सॉइल। अब देखिए खादर सॉइल आपकी नई मिट्टी, भांगर सॉइल आपकी हो जाएगी पुरानी मिट्टी। फिर से मैं आपके नक्शे पे आऊंगा, मैप पे आऊंगा, तो ये आपके गंगा नदी हो गई। अब ये जो गंगा नदी है, इस गंगा नदी के उत्तर में तो हमारा था आपके खादर सॉइल। अब जो दक्षिण वाला क्षेत्र है ये है आपके भांगर सॉइल। अगर मैं इसकी बात करूं, ये वाला जो एरिया है आपके, ये है आपके भांगर सॉइल। इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, यह आपके करैल केवल के नाम से भी जानी जाती है, करैल केवल के नाम से भी जानी जाती है। कभी-कभी डायरेक्टली आपके bpsc prelims exam में क्वेश्चन आ सकते हैं कि कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो कि आपके, कौन सी ऐसी मिट्टी है जो कि आपके करई केवल के नाम से जानी जाती है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपके भांगर सॉइल। भांगर मिट्टी जो है आपके करई केवल के नाम से भी जानी जाती है। और ये जो है बेसिकली आपके found in the upper parts of flood basin of river, generally 30 metre above the flood basin. यह जो मिट्टी है आमतौर पर नदियों के पास, नदियों के बाढ़ घाटियों के ऊपरी हिस्सों में पाई जाती है, जिसका लगभग हाइट आपके तकरीबन 30 मीटर होता है। ऊंचाई आपके मतलब नॉर्मल जो फ्लड वाला जो क्षेत्र है उससे लगभग 30 मीटर की ऊंचाई पे पाई जाती है। और यह जो है ज्यादातर आपके बिहार के, ये उत्तर है नॉर्थ, ये दक्षिण है, बिहार के आपके दक्षिणी क्षेत्र में पाई जाती है। और यहां पे आपको बहुत ज्यादा प्रचुर मात्रा में आपको भांगर मिट्टी ये वाले क्षेत्र में पाई जाती है। अगर हम लोग बात करें कि जो दक्षिण बिहार है ये थोड़ा सा आपके उत्तर बिहार से ऊंचा है, तो यहां पे आपके बाढ़ जो है उतना ज्यादा नहीं आता है। इसके अलावा जो यहाँ की जो नदियां हैं वो उतना ज़्यादा फ्लड कॉजिंग रिवर्स नहीं है, उतनी ज़्यादा आपको यहाँ पे बाढ़ देखने को या बाढ़ वाली नदियां जो है या दक्षिण बिहार में जो नदियां की जो प्राकृतिक मौसमी नदियां हैं ज़्यादातर, जिसके कारण वो नदियां ज़्यादातर आपको बाढ़ लेकर के नहीं आती हैं। तो इस वाले क्षेत्र में आपको पुरानी जलोढ़ मिट्टी देखने को मिलेगी और उसी पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम लोग कहते हैं आपके बांगर सॉइल। कई बार आपके एग्जाम में यहां से प्रश्न आ सकते हैं कि पुरानी जलोढ़ मिट्टी यानी कि ओल्ड एलुवियल सॉइल को हम किस नाम से जानते हैं, तो बांगर सॉइल के नाम से जानते हैं। इसको और किस नाम से जानते हैं, तो आपके करई केवल के नाम से जानते हैं। यह बिहार के किस क्षेत्र में पाया जाता है, तो दक्षिणी बिहार के क्षेत्र में पाया जाता है। यहाँ पे किस प्रकार के क्रॉप्स होते हैं, तो यहाँ पे आपके पैडी, शुगर केन या फिर पैडी, शुगर केन, वीट, अमूमन मतलब मान के चले कि हर प्रकार के आपकी खेती यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अब आइए हम लोग अगले उसके तरफ बढ़ते हैं। अगली जो मिट्टी है बाल सुंदरी, अभी रिसेंटली बीपीएससी सीडीपीओ में यहां से क्वेश्चन आपके बने थे। बाल सुंदरी, ये जो बाल सुंदरी है ये आपके, जैसे मैं फिर से आपको मैप पे दिखाना चाहूंगा क्योंकि मैप से अगर हम चीजों को देख लेते हैं तो हमारे दिमाग में हमेशा जहन में हमारे वो चीजें आ जाती है। तो हम लोग अगर बात करें ये वाला एरिया जो है, ये वाला एरिया खासकर ये वाला एरिया, ये जो क्षेत्र है यहां पे आपको पाई जाती है बाल सुंदरी मिट्टी। यह जो क्षेत्र है ये आपको बहुत ही ज्यादा फ्रूट्स के लिए जाना जाता है और ये जो मिट्टी है इसमें तकरीबन आपके 30% content of lime which makes it alkaline, यानी कि 30% से यहां इस मिट्टी में 30% से अधिक चूने की मात्रा है जो इसे प्रकृति में क्षारीय बनाती है। लेकिन यह मिट्टी जो क्षेत्र है यहाँ पे आपके तकरीबन ये अल्कलाइन सॉइल है क्योंकि यहाँ पे आपके 30% ऑफ लाइम है। कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं कि भाई बताओ 30% ऑफ लाइम या बाल सुंदरी सॉइल का इसमें से ऐसा कौन सा फीचर है, या फिर 30% ऑफ जो लाइम है, 30% लाइम जो है कौन सी मिट्टी में पाया जाता है बिहार के, तो बाल सुंदरी मिट्टी। और ये जो है बहुत ही ज़्यादा फेमस है प्लांटेशन क्रॉपिंग के लिए, मैंगो, लीची, बनाना, इन सब के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। यह नॉर्मली आपके किशनगंज, ध्यान रखिएगा जिले का नाम किशनगंज, पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर और southern part of West Champaran district, ये वाला जो एरिया जो मैंने आपको अभी मार्क ऑन किया है, इस वाले एरिया में आपके ये सारी मिट्टी जो है आपके नमूमन पाई जाती है, बाल सुंदरी सॉइल। अब कुछ इमेजेस मैंने यहाँ पे लगाया हूं, ये देखिए कुछ याद आ रहा है आपको? अगर आप बिहार से हैं तो इसको देख के आपको कुछ याद आ रहा होगा, फटाफट कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। हाजी हाजीपुरी केला याद है? हाजीपुरी केला हाजीपुर रेलवे स्टेशन के बाहर या जब आप ट्रेन से क्रॉस करते हुएगा तो वहां पे आते हैं। ये देखिए कुछ याद आ रहा है? मालदा मैंगो ऑफ दरभंगा, मालदा आम दरभंगा का।
ये वाला देखिए दरभंगा का मालदा आम। ये है क्या? शाही लीची। कहाँ का भाई? तो मुजफ्फरपुर का, मुजफ्फरपुर की आपकी शाही लीची। तो ये जो है जो फ्रूट्स हैं, ये फ्रूट्स आपको काफी ज्यादा इस बाल सुंदरी सॉइल में देखने को मिलते हैं। अभी सीडीपीओ में रिसेंटली एक क्वेश्चन भी आया था कि कौन सी ऐसी मिट्टी है जो कि फ्रूट्स के कल्टीवेशन के लिए सबसे ज्यादा अच्छी मानी जाती है बिहार में, तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपके हो जाएगा बाल सुंदरी सॉइल, याद रखिएगा। अब अगले सॉइल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो अगली जो हमारी मिट्टी है वो है आपके ताल मिट्टी, यानी कि ताल सॉइल। तो ताल सॉइल और जो खादर सॉइल, जो कि नई एलुवियल सॉइल जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, खादर और ताल सॉइल की जो फीचर्स होती है वो लगभग सेम होती है। लेकिन फिर आप बोलोगे सर इसको फिर हम अलग से क्यों पढ़ रहे हैं? तो ताल रीजन और खादर सॉइल के जो फीचर सेम होने के साथ साथ ताल के साथ एक डिफरेंस है। ताल रीजन यानी कि ताल मिट्टी के साथ क्या है? तो ताल रीजन जो है ये फ्लडेड होती है रेनी सीजन में, through out the rainy season, मतलब जब तक बारिश होगी तब तक वहां पे सिर्फ और सिर्फ पानी होगा। और फटाफट मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि मानसून क्रॉप कौन सी होती है। जरा फटाफट मुझे कमेंट में लिख के बताइए, क्या राबी क्रॉप को हम लोग मानसून क्रॉप कहते हैं, क्या खारिफ क्रॉप को हम लोग मानसून क्रॉप कहते हैं, या जैद क्रॉप को हम लोग मानसून क्रॉप कहते हैं। तो जैसा कि आप सब लोग सही आंसर दे ही रहे हो, तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपके हो जाएगा खारिफ क्रॉप। खारिफ क्रॉप को हम लोग दोस्तों कहते हैं आपके मानसून क्रॉप। तो जब मानसून के टाइम पे इस वाले क्षेत्र में हमेशा हमेशा आपके पानी रहेगा तो वहां पे खारिफ क्रॉप नहीं होगी। तो यही मेजर डिफरेंस इसको बनाता है आपके ताल क्षेत्र को खादर से अलग, क्योंकि खादर में आपके खारिफ क्रॉप होती है, ताल में आपके खारिफ क्रॉप नहीं होती है। यहां पे आपके flooded in rainy season, hence the scope of cultivation of kharif crop is limited. ध्यान रखिएगा जो खारिफ क्रॉप की जो कल्टीवेशन यहाँ पे होती है वो बहुत ही कम होती है, निग्लिजिबल होती है। लेकिन राबी क्रॉप जो है यहाँ पे काफी अच्छे देखने को मिलता है और बड़े स्केल पे यहाँ पे आपको राबी क्रॉप देखने को मिलता है। अब आपका प्रश्न बनेगा कि सर ये वाला जो एरिया है ये कहाँ पे पाया जाता है? तो ताल रीजन आपके जो अगर आप देखिएगा तो 8 से 10 किलोमीटर का एक चौड़ाई वाला क्षेत्र है जो कि आपके गंगा के मैदानी क्षेत्र में फ्रॉम बाढ़, ये वाला जो पटना है बाढ़ का एरिया, यहां से लेकर के भागलपुर वाले एरिया में इस थोड़ा सा एरिया ऐसा है, यहां पे आपको ताल सॉइल यानी कि ताल मिट्टी यहां पे आपको देखने को मिलेगी। याद रखिएगा ताल सॉइल या फिर इसको हम लोग कह लीजिए आपके ताल मिट्टी यहां पे आपको देखने को मिलती है। तो ताल मिट्टी और आपके खादर सॉइल जिसको हम लोग नई जलोढ़ मिट्टी कहते हैं, उसमें आप लोगों ने डिफरेंस समझ लिया।
कि जो आपको नई जलोढ़ मिट्टी है, जिसको खादर सॉइल कहते हैं या खादर मिट्टी कहते हैं, वहां पे आपके खारिफ क्रॉप भी होती है, लेकिन ताल वाले रीजन में ये काफी ज्यादा फ्लडेड होता है। मतलब समझिए कि रेनी के कारण, रेनी सीजन के कारण यहाँ पे थोड़ी सी नीचे का स्थल है और ये आसपास का जो एरिया है थोड़ा ऊंचा है, तो यहाँ पे सारा पानी कल्मिनेट हो जाता है, जिसके कारण यहाँ पे हमेशा थ्रू आउट द टाइम यहाँ पे आपको पानी देखने को मिलेगा मानसून के टाइम पे, जिसके कारण खारिफ क्रॉप यहाँ पे आपके नहीं हो पाती है। तो चावल की खेती यहाँ पे नहीं होती है, लेकिन यहाँ पे आपको राबी क्रॉप काफी ज्यादा देखने को मिलती है। यहां से आपके क्वेश्चन बनते हैं कि कौन से क्षेत्र में है, तो याद रखिएगा ये आपके बाढ़ पटना से भागलपुर वाला जो क्षेत्र है, ये वाले एरिया में आपको ताल मिट्टी देखने को मिलती है। चलिए अब आखिरी मिट्टी की तरफ हम लोग बिहार के बढ़े, तो बिहार की आखिरी मिट्टी है आपके बाल्टर सॉइल। याद रखिएगा जिसको हम लोग कहते हैं बलथर मिट्टी। तो बलथर मिट्टी का जो कलर होता है, सबसे पहले एग्जाम में आपके बनता है कि बलथर मिट्टी का कलर कैसा होता है, तो यह आपके पीले लाल रंग की होती है। याद रखिएगा येलोइश रेडिश इन कलर, पीले लाल रंग की आपकी होती है बलथर soil, yellowish reddish in colour. और यहां पे आपको बहुत ही ज्यादा आयरन, क्योंकि अगर आप देखिएगा इस बालथर सॉइल को अगर आप मैप में देखिए तो ये देखिए ये वाला जो एरिया है ये है आपके बालथर सॉइल का। ये वाला जो क्षेत्र है ये आपके छोटा नागपुर प्लेट्यू जो नीचे है, छोटा नागपुर प्लेट्यू झारखंड वाले एरिया में, उसका एक्सटेंशन है और हमारे बिहार का एक सदर्न मोस्ट आपके बॉर्डर है। ऑब्वियस चीज है वो वाला जो क्षेत्र है काफी ज्यादा जाना जाता है अपने प्रचुर मात्रा लोहे के प्रचुर मात्रा के लिए, तो इस वाले मिट्टी में लोहा जो है आपको काफी ज्यादा पाया जाएगा। तो ऑब्वियस चीज है आयरन और लाइमस्टोन काफी ज्यादा यहां पे आपको मिलेगा, लेकिन कमी किस चीज की होती है, तो lack in nitrogen and humus. Directly question आपके यहां से बन सकते हैं कि बलथर मिट्टी में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, तो आयरन यानी कि लोहा और लाइमस्टोन। लोहा और लाइमस्टोन जो है यहां पे आपको काफी ज्यादा पाया जाता है। लौह और चूना पत्थर की अच्छी मात्रा होती है, लेकिन नाइट्रोजन और ह्यूमस इसकी आपकी भारी कमी इस क्षेत्र में देखने को मिलती है। और ये जो मिट्टी है आपके, ये जो मिट्टी है आपके, ये किस प्रकार की मिट्टी है, ये आपके थोड़ी सी एसिडिक है, मतलब एसिडिक है और सैंडी है, यानी कि जिसको हम लोग कह सकते हैं अम्लीय और रेतीली है। तो अम्लीय और रेतीली होने के कारण इस मिट्टी में आपके जल धारण की क्षमता, यानी कि जो वाटर रिटेंशन कैपेसिटी है या वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जिसको हम लोग कहते हैं, जल धारण की क्षमता, वो थोड़ी सी कम आपको देखने को नजर आती है। इसीलिए जो जनरल क्रॉप्स हम लोग बात करते हैं, जिसको हम लोग ग्रेन क्रॉप्स कहते हैं, वो थोड़ी सी आपको यहाँ पे कम होती हुई नजर आएंगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे खेती नहीं होती है। यहाँ पे आपको खेती मिल जाएगी अरहर दाल की, कुर्थी की, मसूर की, इसके अलावा कोर्स सीरियल्स जैसे कि कोर्स ग्रेन्स जो हैं आपके, जैसे कि आपके ज्वार, बाजरा, ये सब आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। ये देखिए खेत, फटाफट मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए क्या है, ज्वार है, बाजरा है, रागी है, क्या है, फटाफट। ये कोर्स ग्रेन है। जिन बच्चों को कोर्स ग्रेन के बारे में नहीं पता है मैं बता दूं, कोर्स ग्रेन हम लोग ऐसे ग्रेन को कहते हैं, ऐसे अन्न को कहते हैं क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ही ज्यादा प्रचुर मात्रा में आपके न्यूट्रिशन मिलता है, इसीलिए हम लोग ऐसे ग्रेन्स को कहते हैं कोर्स ग्रेन, जैसे कि ज्वार, बाजरा, रागी, इस तमाम तरह के ग्रेन्स को।
इसको आप लोगों ने मैप में देख लिया, एकदम दक्षिणी टिप पे, बिहार के दक्षिणी टिप पे आपके ये पाई जाती है। इसको आप लोग अपने दिमाग में रख लीजिए। बाल्थर सॉइल, क्या चीज में इसकी कमी होती है? तो इसकी कमी होती है आपके नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी होती है। कौन सी में ये सबसे अच्छा होता है? तो आपके आयरन और लाइमस्टोन में आपको सबसे ज्यादा अच्छा देखने को आपको ये मिलेगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने बिहार के सारे के सारे मिट्टी वाले क्षेत्र को हम लोगों ने पढ़ लिया। एक बार इस मैप पे जरा हम लोग एक बार रिवीजन कर लेते हैं, आप लोग फटाफट मेरे साथ कीजिए। मैं यहाँ पे एरिया को लोकेट करूंगा, आप लोग फटाफट मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि यहाँ पे आपको किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। तो यहाँ पे आपको पाई जाती है पेडिमेंट सॉइल, याद रखिएगा यहाँ पे आपको पाई जाती है पेडिमेंट स्वैम्प सॉइल। इसके अलावा इस वाले क्षेत्र में बताइए फटाफट कमेंट बॉक्स में, तराई सॉइल, ये आपके गंगा का मैदानी क्षेत्र, फटाफट मुझे बताते जाइए कमेंट बॉक्स में, मैं सबके कमेंट्स को देखता हूं, ये मत समझिएगा सर मैं कमेंट्स नहीं देखते हैं। इसके अलावा यहां पे आपके क्या पाई जाती है? तो यहां पे आपके पाई जाती है इस वाले एरिया में बाल सुंदरी सॉइल, याद रखिएगा इस वाले एरिया में आपके क्या पाई जाती है? तो बॉयल सुंदरी सॉइल। ये वाला एरिया क्या हो गया? खादर सॉइल। ये वाला एरिया आपका क्या हो गया? खादर सॉइल। ये वाला आपका क्या हो गया? बांगर सॉइल। इसके अलावा ये वाला एरिया क्या हो गया आपका? ताल सॉइल। और ये वाला क्षेत्र आपका क्या हो गया? तो बालथर सॉइल। इस तरीके से हम लोगों ने बिहार की सारी लगभग मिट्टियों के बारे में जान लिया, कौन सी फसल आपको कहां पे देखने को मिलती है जान लिया। तो इस तरीके से हम लोगों ने इन सारी चीजों को जान लिया। आप लोग का होमवर्क है कि आप लोग जितने भी मिट्टी है उन सारे मिट्टियों का लिस्ट बनाइए कमेंट बॉक्स में। ये आप लोग का होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में सारी मिट्टियों का लिस्ट बनाइए और एरो दे करके उस पर लिखिए कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या चीज़, या फिर उसका एरिया लिखिए कि कौन से एरिया में कौन से जिले आते हैं, कौन सा क्षेत्र है, और उसके अलावा वहाँ पे कौन सा कल्टीवेशन, किसकी खेती आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। ये आप लोग का होमवर्क है, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, क्योंकि अगर आप होमवर्क कीजिएगा तो आपके लिए ही अच्छा होगा। आप एटलीस्ट रिसर्च कीजिएगा, उसको लिखिएगा, क्योंकि आप जिस चीज़ को लिख देते हो वो चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाती है। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस होमवर्क को आप लोग जरूर कीजिएगा। सारे मिट्टियों के नाम, उस मिट्टियों के सारे मिट्टियों के नाम के सामने किस क्षेत्र में पाई जाती है, इसके अलावा वहां पे कौन सी सबसे ज्यादा खेती आपको देखने को मिलती है, तो उन तीनों चीज का नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। मैं सबके कमेंट को देखता हूं, इसका मतलब ये नहीं समझिएगा सर कमेंट नहीं देखते, मैं सबके कमेंट को देखता हूं। बाकी आपके कोई सुझाव, कोई भी आपका आपको कोई सजेशन देना हो, या फिर अगर आपको कुछ भी चीज़ मुझसे बात करनी हो या कोई सवाल अपने पूछने हो, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लीजिएगा आदित्य वैभव तीन, और अपने प्रश्न को आप पूछिएगा, वहां पे आपको इसका जवाब मिल जाएगा। इसके अलावा फेसबुक आदित्य वैभव श्रीवास्तव के नाम से है, ट्विटर हैंडल मेरा आपके at the rate Aditya Vaibhav के नाम से है, टेलीग्राम सॉरी मेल आपके Aditya dot Vaibhav at the rate study I Q dot com और टेलीग्राम आईडी मेरा है क्रैक इट विथ आदित्य। अगर आपको पीडीएफ चाहिए इन क्लासेस की तो आप इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, crack it with Aditya Telegram पे सर्च कर सकते हो और वहां पे आपको इस क्लास की पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगी।
तो मैं उम्मीद करता हूं ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रही हो, आपने इस क्लास को काफ़ी अच्छे से एंजॉय किया हो। So thank you and thanks for watching the class. Class अच्छी लग रही हो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you and thanks for joining the class. Good night.